जगन्नाथपुरी में स्थित भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण से जुड़े जगन्नाथपुरी के रहस्यमय मंदिर और यहाँ घटित होने वाली अचंभित घटनाएं सबको झकझोर कर चमत्कार के दर्शन कराती हैं। ये मजबूर करती हैं कि आस्था और शक्ति आज भी विराजमान है। जगन्नाथपुरी मंदिरों से जुड़ी सैकड़ों सालों से बनी हुई रहस्यमय गुत्थी जिसे विज्ञान भी नहीं सुलझा सका है, आज हम आपके सामने लाकर अलग-अलग हिस्सों की तरह पेश करने की तथ्यों के साथ कोशिश करेंगे। कहते हैं पुरी के इस जगन्नाथ मंदिर में भगवान श्री कृष्ण अपने भाई बालभद्र और बहन सुभद्रा की सात काठ की मूर्तियों के रूप में विराजमान है। लकड़ी की मूर्तियों वाला यह देश अनोखा मंदिरों से सुशोभित है और रथ यात्रा की भव्यता तो देखते ही बनती है। जगन्नाथ मंदिर की ऐसी तमाम प्रचलित गाथाओं की लंबी स्टोरी के साथ हम आपको एक एक रहस्य से वैज्ञानिक ढंग से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। आइए सदियों से पूरी रहस्यमयी घटनाओं का जिक्र करते हुए हम आपको बेसिक परिचय पर ले चलते हैं। माना जाता है भगवान विष्णु द्वारा विष्णु जब चारों धामों पर बसे अपने अपने धामों की यात्रा पर जाते हैं तो हिमालय की ऊंची चोटियों पर बने अपने धाम बद्रीनाथ में स्नान करते हैं। पश्चिम में गुजरात के द्वारिका में वस्त्र पहनते हैं, पुरी में भोजन करते हैं और दक्षिण में रामेश्वरम में विश्राम करते हैं। द्वापर के बाद भगवान श्री कृष्ण कृष्णपुरी यानी अब पुरी जो उड़ीसा में है निवास करने लगे और बन गए जग के नाथ अर्थात जगन्नाथ। जगन्नाथपुरी का धाम चार धामों में से एक है। यह भगवान जगन्नाथ बड़े भाई बलभद्र और बालभद्र यानी बलराम और बहन सुभद्रा के साथ विराजमान रहते हैं। अगर हम ध्यान आकर्षित करते हुए चले कि हिंदुओं की प्राचीन और पवित्र सात नगरियों में पूरी उड़ीसा समुद्र तट पर बसा है और इसके बहुत ही रहस्यमयी चीज़ें जो आज तक देश विदेश के वैज्ञानिक हल नहीं कर सके, रहस्यों को की गुत्थी के आगे वो आज भी नतमस्तक हैं। यह मंदिर श्री कृष्ण यानी विष्णु भगवान के आठवें अवतार को समर्पित है। भारत के पूर्व में बंगाल की खाड़ी के पूर्वी छोर पर बसी पवित्र जगन्नाथपुरी अपनी आस्था और भव्यता और रहस्यों के लिए विख्यात रही है। यह उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर से थोड़ी ही दूरी पर है, यानी आप एयरपोर्ट से भी आसानी से पहुंच सकते हैं। आज का उड़ीसा प्राचीन काल में उत्कल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। बाद इससे के बाद ये कलिंग भी हुआ। यह देश के समृद्ध बंदरगाह थी। जब जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया, थाईलैंड और अन्य देशों का इन्हीं बंदरगाहों के साथ व्यापार हुआ करता था।
चलिए देर न करते हुए हम जगन्नाथ की ओर ले चलते हैं। पुराणों में से बैकुंठ यानी विष्णु भगवान की धरती के नाम से कहा यानी जाना जाता है। जहाँ भगवान विष्णु के चार धामों में से एक है इसे श्री क्षेत्र, पुरुषोत्तम क्षेत्र, शाक क्षेत्र, नीलांचल, नीलगिरी और जगन्नाथपुरी के नाम से भी जाना जाता था यानी जाना जाता भी है। नाम अलग अलग हो सकते हैं लेकिन रहस्य रोमांचक है। श्री कृष्ण यानी विष्णु एक है या श्री लक्ष्मीपति विष्णु ने तरह तरह की लीलाएं की थी। ब्रह्मा और स्कंद पुराण के अनुसार यहाँ भगवान विष्णु पुरुषोत्तम नील माधव के रूप में अवतारित हुए और सवर जनजाति के परम पूज्य देवता बन गए। सवर जनजाति के देवता होने के कारण भगवान जगन्नाथ का रूप कबीलाई देवता की तरह भी हुआ। पहले कबीलाई लोग अपने देवताओं की मूर्तियों को काठ यानी लकड़ी से बनाते थे। जगन्नाथ मंदिर में सवर जनजाति के पुजारियों के अलावा ब्राह्मण पुजारी भी श्री कृष्ण भगवान की सेवा में लगे हैं। ज्येष्ठ पूर्णिमा से आषाढ़ पूर्णिमा तक सवर जाति के दैत्यपति जगन्नाथ जी की सारी रीतियाँ लागू और मनाई जाती हैं। पुराणों पर गौर करें तो नीलगिरी में पुरुषोत्तम हरि की पूजा की जाती है। पुरुषोत्तम हरि को यहाँ भगवान राम का स्वरूप माना जाता है। सबसे प्राचीन मत्स्य पुराण में भी लिखा है पुरुषोत्तम क्षेत्र की देवी बिमला है और यहाँ उनकी पूजा होती है। रामायण के उत्तराखंड के अनुसार भगवान राम ने रावण के भाई विभीषण को अपने इक्ष्वाकु वंश के कुल देवता भगवान जगन्नाथ की आराधना करने को कहा। आज भी पुरी के श्री मंदिर में विभीषण पदमपा बंदापना की परंपरा कायम है। स्कंद पुराण में भी धाम की अलौकिकता और भौगोलिकता का वर्णन मिलता है। स्कंद पुराणों के अनुसार जगन्नाथपुरी एक दक्षिणवंती शंख की तरह है। यह पाँच कोस यानी सोलह किलोमीटर क्षेत्र एरिया में फैला हुआ है। इसका लगभग दो कोस क्षेत्र बंगाल की खाड़ी में डूब चुका है, यानी आज वो समुद्र के अंदर बसी है। इसका उदार समुद्र की सुनहरी रेत जिसे महोदसी पवित्र जल धोता रहता है। सिर वाला क्षेत्र पश्चिम दिशा में है जिसकी रक्षा महादेव यानी भोलेनाथ करते हैं। संघ के दूसरे घेरे में शिव का रुद्र रूप ब्रह्म कपाल मोचन विराजमान है। माना जाता है भगवान ब्रह्मा का एक सिर महादेव की हथेली से चिपक गया था और वह यहीं आकर गिरा था। तभी से यह महादेव ब्रह्म रूप में पूजा के लिए जाने जाते हैं। शंख के तीसरे वृत्त में माँ बिमला और नाभि स्थल में भगवान जगन्नाथ रथ सिंहासन पर विराजमान है।
इतिहास के चमत्कारों पर गौर करें तो इस मंदिर का सबसे पहला प्रमाण महाभारत के वन पर्व में मिलता है। कहा जाता है कि सबसे पहले सवर आदिवासी विश्वासियों ने नील माधव के रूप में इनकी पूजा की। आज भी पुरी के मंदिरों में कई सेवक जिन्हें दैत्यपति के नाम से जाना जाता था। एक कहानी की ओर चले तो राजा इंद्रद्युम्न ने यह मंदिर बनाया। इंद्रद्युम्न मालवा का राजा था, जिसके पिता का नाम भारत और माता सुमिता सुमति। राजा इंद्रद्युम्न को सपने में हुए जगन्नाथ के दर्शन के बाद कई ग्रंथों में इनके बारे में विस्तार से लिखा गया है। उतना बताने के लिए यहाँ टाइम तो नहीं, लेकिन हम धीरे धीरे आपको हर चीज़ से अवगत कराने की कोशिश करेंगे। उन्होंने यहाँ कई यज्ञ किए और एक सरोवर बनाया। एक रात भक्त भगवान विष्णु ने उनको स्वप्न में दर्शन दिया और कहा, नीलांचल पर्वत की एक गुफा में मेरी एक मूर्ति है जिसे नील माधव कहते हैं, तुम एक मंदिर बनवा कर उसमें मेरी यह मूर्ति स्थापित कर दो। राजा ने अपने सेवकों को नीलांचल पर्वत की खोज में भेजा। उनमें से एक ब्राह्मण विद्यापति ने सुन रखा था सावर कबीले के लोग नील माधव की पूजा करते हैं और उन्होंने अपने देवता की इस मूर्ति को नीलांचल पर्वत की गुफा में छुपा रखा है। वह यह भी जानता था कि सवर कबीले का मुखिया विश्ववसु नील माधव का उपासक और उसी मूर्ति को गुफा में छिपाए रखा है कि कोई उसे चुरा न ले जाए। अतुर विद्यापति ने मुखिया की बेटी से विवाह कर दामाद बन गया। आखिर में वह अपनी पत्नी के जरिए नील माधव की गुफा तक पहुंचने में सफलता प्राप्त कर उसने मूर्ति चुरा ली और राजा को लाद कर दे दी। विश्ववसु विश्ववसु अपने आराध्य देवता की मूर्ति चोरी होने से बहुत दुखी हुए। वे अपने भक्त की दुख से भगवान भी दुखी हो गए, यानी भगवान श्री कृष्ण गुफा में लौट गए। लेकिन साथ ही राजा इंद्र युग्न ने वादा किया कि वो एक दिन उनके पास जरूर लौटेंगे, बशर्ते कि वो एक दिन उनके लिए विशाल मंदिर बनवा दे। राजा ने मंदिर बनवा दिया और भगवान विष्णु से मंदिर में विराजमान होने के लिए प्रार्थना की। भगवान ने कहा, तुम मेरी मूर्ति बनवाने के लिए समुद्र में तैर रहा पेड़ का बड़ा टुकड़ा उठा कर लाओ जो द्वारिका से समुद्र में तैर कर पुरी आ गया है। राजा के सेवकों ने उस पेड़ के टुकड़े को ढूंढ लिया, लेकिन सब लोग मिलकर उस पेड़ को नहीं उठा पाए। तब राजा को समझ आ गया कि नील माधव के अनन्य भक्त सवर कबीले के मुखिया विश्ववसु ही सहायता लेनी पड़ेगी, क्योंकि वो भगवान के भक्त हैं। सब उस वक्त हैरान रह गए जब विश्ववसु भारी भरकम लकड़ी को उठाकर मंदिर ले आए।
मंदिर ले आए। अब बारी थी लकड़ी से भगवान की काठ की यानी मूर्ति बनाने की कारा कारीगरों की। कारीगर लाख कोशिश करने के बावजूद टुकड़े पर छेनी तक नहीं चला सके। चला भी कैसे सकते हैं जब भक्त की सेवा लेने और उसकी आस्था को पूर्ण करने के लिए भगवान खुद आते हैं। अब तीनों लोगों के कुशल कारीगर भगवान विश्वकर्मा एक बूढ़े व्यक्ति का रूप धारण कर उन्होंने राजा को कहा कि वे नील माधव की मूर्ति बना सकते हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने अपनी शर्त भी रखी, वे इक्कीस दिनों में मूर्ति बनाएंगे और अकेले में बनाएंगे, यानी उस समय कोई न रहे, कोई उनको बनाते हुए देख नहीं सकता। उनकी शर्त मान ली गई। लोगों को आरी छैनी हथौड़े की आवाज़ आती रही। राजा इंद्रद्युम्न की रानी चुन गुचनी गुणीचा अपने को रोक नहीं पाई। वह दरवाजे के पास गई तो उसे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। वह घबरा गई। उसे लगा बूढ़ा कारीगर मर गया है। उसने राजा को इसकी सूचना दी। अंदर से कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी तो राजा को भी ऐसा ही लगा और रानी की बात पर विश्वास हो गया। सभी शर्तों और चेतावनियों को दरकिनार करते हुए राजा वृद्ध कारीगर यानी विश्वकर्मा के रूप को खोजने के लिए कि कारीगर के साथ क्या हुआ है, कमरे का दरवाज़ा खोलने का आदेश दे डाला। जैसे ही दरवाज़ा खोला गया तो बूढ़ा ब्राह्मण गायब हो गया और उसने तीन अधूरी मूर्तियाँ बना रखी थी। भगवान श्री नील माधव और उनके छोटे छोटे हाथ बने थे, लेकिन उनकी टांगें नहीं बन पाई, जबकि सुभद्रा के हाथ बनाए ही नहीं गए थे। राजा ने इसे भगवान की इच्छा मानकर इन्हीं अधूरी मूर्तियों की स्थापना कर दी। तब से लेकर आज तक तीनों भाई बहन इसी रूप में विराजमान है। वर्तमान में जो मंदिर है वो सातवीं सदी में बनाया गया। हालांकि इस मंदिर का निर्माण ईसा से दो वर्ष से दो पूर्व हुआ था। यह मंदिर तीन बार टूट चुका है। ग्यारह सौ चौहत्तर में उड़ीसा शासक अनंतनाग भीमदेव ने इसका जीर्णोद्धार कराया। मुख्य मंदिर के आसपास लगभग तीस छोटे बड़े मंदिर हैं। मुख्य स्थल तो आज समुद्र के बीच में रहस्य की तरह खड़ा है। हवा के विपरीत ध्वज में, हवा की विपरीत दिशा में ध्वज आज भी लहरा रहा है, जो चमत्कार से कम नहीं है। श्री जगन्नाथपुरी के ऊपर स्थापित लाल ध्वज सदैव हवा के विपरीत यानी उल्टी दिशा में लहराता है। ऐसा किन कारणों से होता है या तो वैज्ञानिक ही बता सकते हैं, लेकिन यह निश्चय ही आश्चर्यजनक बात है, क्योंकि भारत के अन्य हिस्से में ऐसा नहीं होता है। यहाँ प्रतिदिन सायंकाल मंदिर के ऊपर स्थापित ध्वज को मानव द्वारा उल्टा चढ़कर बदला जाता है। ध्वज भी यानी झंडा इतना भव्य है कि जब यह लहराता है तो उसे सब देखते ही रह जाते हैं। ध्वज पर शिव का चंद्र बना हुआ है। अगले पन्ने पर दूसरे चमत्कार की बात करें तो गुम्बद की छाया नहीं बनती है। ऐसा कौन सा मंदिर गुम्बद है जिसकी छाया नहीं बनती? और यह मंदिर कोई ऐसे स्थल पर भी नहीं है जहां सूर्य की बिल्कुल सीधी रेखा पड़ती हैं, यानी वैज्ञानिक चमत्कार। यह दुनिया का सबसे भव्य और ऊंचा मंदिर है। यह मंदिर चार लाख वर्ग फुट क्षेत्र में फैला अपनी भव्यता, ऊंचाई और चमत्कारों के लिए विख्यात है। इसकी ऊंचाई 214 फुट और मंदिर के पास खड़े रहकर गुम्बद देख पाना लगभग असंभव है। मुख्य गुम्बद की छाया दिन के किसी भी समय अदृश्य ही रहती है। ऐसा हो ही नहीं सकता जैसे कि एक गेंद या बस व्यक्ति पर प्रकाश इस पार से उस पार जाए तो उसकी काली छाया ना बने, लेकिन ये रहस्य आज भी जगन्नाथपुरी में विद्यमान है, जाकर आप परख सकते हैं। हमारे पूर्वज कितने बड़े इंजीनियर रहे होंगे, इस एक मंदिर के उदाहरण से समझा जा सकता है, जिसे सनातन और वैज्ञानिकता और रहस्य से जुड़े कारीगरी इंजीनियरिंग पर विश्वास न हुए रहस्यपूर्ण स्थानों पर जाकर समझ सकते हैं। चमत्कारिक सुदर्शन चक्र पर भी अगर नज़र डालें तो पुरी के किसी भी स्थान से आप मंदिर के शीर्ष पर लगे सुदर्शन चक्र को देखेंगे, वह सदैव आपको अपने ही सामने लगा दिखेगा। इसे नील चक्र भी कहते हैं। या अष्टधातु से निर्मित और अति पावन और पवित्र माना जाता है। आप पुरी के किसी भी स्थान में जाइए, आपको सीधा ही दिखेगा। ऐसा होना लगभग असंभव नजर आता है, लेकिन ये संभव है जगन्नाथपुरी में। हवा की दिशा, सामान्य दिनों में हवा समुद्र से ज़मीन की तरफ आती है और शाम के दौरान इसके विपरीत, लेकिन पुरी में इसका उलट ही होता है। अधिकतर समुद्री तटों पर आमतौर पर हवा समुद्र से ज़मीन की ओर आती है, लेकिन यहाँ ज़मीन से समुद्र की ओर हवा जाती हुई दिखती है। अगर आप समुद्र किनारे गए होंगे तो आप अनुमान बखूबी लगा सकते हैं। समुद्र के लहरों से हवा का आकार बदल जाता है, लेकिन यहाँ पर उल्टे ही हर चीज़ होते हैं। ये भी रहस्य और चमत्कार को परखने की चीज़ें हैं। गुम्बद के ऊपर पक्षी नहीं उड़ते। कौन सा ऐसा मंदिर है जहाँ गुम्बद के ऊपर पक्षी नहीं उड़ते? अगर आपको फिर इस रहस्य को परखना है, एक बार जगन्नाथ जाइए और देखिए मंदिर के गुम्बद के आसपास आपको कोई पक्षी उड़ता हुआ नहीं दिखेगा। बहुत से मंदिरों में आपने देखा होगा गुम्बद पर मन पक्षी बैठते हैं और अपना मल मूत्र वहीं पर त्याग करते हैं, यानी गंदगी फैलाते हैं, लेकिन भगवान जगन्नाथ के मंदिर पर ऐसा कुछ नहीं है। मंदिर के शिखर के पास कभी भी पक्षी उड़ते हुए नहीं आते, जबकि देखा गया है भारत के अधिकतर मंदिरों के गुम्बद पर पक्षी ही बैठे रहते, यानी वो बेसहरा हुआ करता है। दुनिया के सबसे बड़े रसोई घर की बात करें तो ये भी जगन्नाथ में है। 500 रसोइया और 300 सहयोगियों के साथ भगवान श्री जगन्नाथ का प्रसाद बनता है। लगभग 20 लाख भक्त खाना ग्रहण करते और भोजन कभी कम नहीं पड़ा। यहाँ के जूठन को भी प्रसाद मानकर शीत कहा जाता है और अपने पास साथ घर बरकत के लिए ले जाया जाता है।
क्या आप कभी सोच सकते हैं खाना उतना ही बनता है, लोग रोज कम होते और बढ़ते रहते हैं, लेकिन खाना कभी कम नहीं बढ़ा। ऐसा क्यों? लेकिन इससे लाखों लोगों का पेट भरता है, चमत्कार है। और मंदिर के अंदर पकने के लिए भोजन पूरे वर्ष रहता है, प्रसाद एक भी दिन व्यर्थ नहीं जाता। मंदिर रसोई मंदिर के अंदर रसोइयों द्वारा सात बर्तन एक दूसरे पर चढ़ाए जाते हैं। यहाँ भी समझने वाली बात है। और कुछ लकड़ी पर ही पकाया जाता है। इस शीर्ष में शीर्ष बर्तन में सामग्री पक, पहले पकती है। आप समझ सकते हैं कि सात बर्तन नीचे से ऊपर तक चढ़ाए जाते हैं और आग नीचे वाले बर्तन पे जलाई जाती है। तो वैज्ञानिक तरीके से पहले नीचे का बर्तन पकना चाहिए, लेकिन जगन्नाथपुरी में सबसे पहले ऊपर का बर्तन का भोजन पकता है। यानी बार बार बर्तन हटाकर भोजन उतारने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहले सबसे ऊपर का पकता है, फिर दूसरे नंबर का, फिर तीसरे नंबर का, फिर चौथे, इसी तरह सातवें नंबर का। ये भी एक चमत्कार से वैज्ञानिक तरीके से कम नहीं है। ये तथ्य शीर्ष आज भी मौजूद है, जाकर आप परख सकते हैं। और खाने का स्वाद यहाँ वर्णन ही नहीं किया जा सकता। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगर समुद्र की ओर हम निगाह डालते हैं तो देखते हैं मंदिर के सिंह द्वार में पहला कदम यानी रखते ही मंदिर के अंदर से आप सागर द्वारा निर्मित किसी भी ध्वनि को नहीं सुन सकते। आप मंदिर के बाहर एक ही कदम को पार कर आप इसे सुन सकते हैं। इसे शाम का स्पष्ट रूप से अनुभव किया जा सकता है। कभी आपने देखा कोई दीवार नहीं, कोई बंद स्थल नहीं, आप एक कदम हवा में द्वार के उस पार हैं तो गड़गड़ाहट और समुद्र की बहुत सा शोर की आवाज़ आती है और एक कदम अंदर जाती है आवाज़ छूमंतर कहाँ रुक जाती है आवाज़, ये भी एक रहस्य है। रूप बदल लेती है मूर्ति। श्री कृष्ण भगवान को जगन्नाथ कहते हैं के साथ भाई बलराम और बहन सुभद्रा विराजमान है। तीनों की ये मूर्तियाँ काठ यानी लकड़ी की बनी हुई हैं। प्रत्येक बारह साल में मूर्तियाँ बदल जाती हैं। कहते हैं इन पत्थर की के बजाय काठ की मूर्तियों में भगवान श्री कृष्ण का असली दिल धड़कता है। नौ कलेवर और नई ज़रूरत के हिसाब से मूर्तियाँ उसी आकार में रहती है। कहा जाता है जिन मूर्तियों की पूजा नहीं होती उन्हें केवल दर्शनार्थी रखी गई हैं। नवे चमत्कार की बात करें तो विश्व की सबसे बड़ी रथ यात्रा आषाढ़ मास में भगवान जगन्नाथ रथ पर सवार होकर अपनी मौसी रानी गुड़ीचा के घर जाते हैं। वही रानी जो देखने आ गई थी। यह रथ पाँच किलोमीटर में फैले पुरुषोत्तम क्षेत्र में ही होती है। रानी गुड़ीचा भगवान जगन्नाथ के परम राजा भक्त राजा इंद्रद्युम्न की पत्नी थी, इसलिए रानी को भगवान जगन्नाथ की मौसी कहा जाता है। अपनी मौसी के घर आठ दिन श्री कृष्ण भगवान रहने के बाद आषाढ़ शुक्ल दशमी को वापसी की यात्रा करते हैं। भगवान जगन्नाथ का रथ नंदी घोष है, देवी सुभद्रा का रथ दर दर्पदलन और भाई बाल भद्र का रथ तालध्वज है। पुरी के गणपति महाराज सोने की झाड़ू बुहारते हैं, जिसे छेर पेरारन कहते हैं, जो अस्थायी भाषा का शब्द है। अगले पन्ने पर जाएं तो पता चलता है भगवान हनुमान जी समुद्र से रक्षा करते हैं। माना जाता है तीन बार समुद्र जगन्नाथ मंदिर को तोड़ दिया था। कहते हैं महाप्रभु जगन्नाथ ने वीर मारुति हनुमान को समुद्र को नियंत्रित करने हेतु नियुक्त किया था। परंतु जब जब हनुमान जगन्नाथ बालगढ़ समुद्र के दर्शन का लोभ सवार नहीं पाते और दर्शन के लिए जाते, समुद्र को मौका मिल जाता है, यानी वो अपनी लहरों से दर्शन करने आ जाता है, यानी तहस नहस। वे प्रभु के दर्शन के लिए नगर में प्रवेश करते हैं। ऐसे में समुद्र उनके पीछे नगर में प्रवेश कर जाता है। केसी नंदन हनुमान की सादत से परेशान होकर जगन्नाथ महाप्रभु ने हनुमान जी को या स्वर्ण बेड़ी के अवर्धन कर दिया है। या जगन्नाथपुरी में ही सागर तट पर वेदी हनुमान का प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिर है। भक्त लोग बेड़ी के जुगाड़ हनुमान जी के दर्शन करने के लिए जाते हैं। रोचक बातों पर फिर नज़र डालें तो अचंभित करने वाली बहुत सी बातें यहाँ आपको मिल जाएंगी। हिंदू धर्म के हिसाब से चार धर्मों में धामों में से एक जगन्नाथपुरी के अंदर रहस्यों की एक अलग ही गाथा है। रथ यात्रा, आँखों पर पट्टी, पुजारी की आँखों पर पट्टी बंधी रहती है, हाथों में ग्लव्स पहनाए जाते हैं। इसके बाद मूर्तियाँ बदलने की प्रक्रिया शुरू होती है, यानी बदलते हुए कोई देख नहीं पाता। पुरानी मूर्तियों की जगह नई मूर्तियाँ लगा दी जाती हैं, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो कभी नहीं बदली जाती, ये है ब्रह्म पदार्थ। ब्रह्म पदार्थ को पुरानी मूर्ति से निकाल कर नई मूर्ति में लगा दिया जाता है। यही तो क्या है ब्रह्म पदार्थ, ये ज़रूर लोग सोच रहे होंगे। ये महापदार्थ क्या, इसके बारे में आज तक कोई जानकारी किसी के पास नहीं है। बस कुछ किस्से हैं जो मूर्ति बदलने वाले पुजारियों से सुनने को मिलते हैं। ये ब्रह्म पदार्थ हर बारह साल में पुरानी मूर्ति से नई मूर्ति में बदल दिया जाता है। यही तो भगवान की शक्ति है, लेकिन मूर्ति बदलने वाले पुजारी को नहीं पता होता क्या है ब्रह्म पदार्थ। मान्यता के मुताबिक ब्रह्म पदार्थ को अगर किसी ने देख लिया तो उसकी मृत्यु हो जाएगी। कहा यह भी जाता है अगर इस पदार्थ को किसी ने देख लिया तो सामने वाले के शरीर के चिथड़े उड़ जाएंगे। अदृश्य ज्योति। एक किस्सा ये भी है कि ब्रह्म पदार्थ को हमेशा श्री कृष्ण के से जोड़कर देखा जाता है। मूर्ति बदलने वाले कुछ पुजारियों ने बताया कि जब ब्रह्म पदार्थ पुरानी मूर्ति से निकालकर नई मूर्ति में डालते हैं तो हाथों से ही ऐसा किया जाता है। इस वक्त ऐसा लगता है कि हाथों में कुछ उछल रहा है, जैसे खरगोश उछल रहा है। सीधे तात्पर्य है कि श्री कृष्ण भगवान का दिल वाली मान्यता से जुड़ा हुआ है। ऐसा सच भी हो सकता है, लेकिन आस्था और विज्ञान की अपनी सीमाएं हैं। आस्था के आगे हर रहस्य अनसुलझा होता है। कोई ऐसी चीज़ है जिसे जानना है, कोई हाथों में दस्ताने हैं, इसलिए उस पदार्थ के बारे में ज़्यादा एहसास भी नहीं हो पाता। यानी ब्रह्म पदार्थ के किसी जीवित पदार्थ होने की जान का कहानियाँ सत्य प्रतीत होती हैं, लेकिन इसकी हकीकत अभी तो सामने नहीं है। जगन्नाथपुरी के रहस्यों की गाथाओं में आगे बढ़े तो ये मंदिर सबसे पुराना और बहुत प्राचीन समय से बना हुआ है। आगे के भागों में हम आपको भगवान जगन्नाथ के बारे में ले चलेंगे आस्था की उन अनकनाहत कहानियों की ओर। कहते हैं जगन्नाथ भगवान की रथ यात्रा निकलते वक्त भगवान सात दिनों के लिए विश्राम करते हैं। जगन्नाथ रथ यात्रा पर अगर गौर डालें तो पूरी जगन्नाथ मंदिर वैष्णव संप्रदाय के प्रमुख मंदिरों में से एक माना जाता है और रथ यात्रा और मूर्तियां हिंदू धर्म और सनातन परंपरा रही हैं। सनातन यानी जिस धर्म का अंत ना हो सके, यानी सनातन जो शुरू से सनाद्य काल, प्राचीन काल से आज तक विद्यमान है और आदि तक रहेगा। आपने कभी जरूर सुना होगा सभी धर्मों का जन्म हुआ है, फला धर्म फला डेट को आया, फला फला आया, फला द्वारा फला ये है, लेकिन कभी सनातन के बारे में सुना है? सनातन आदि अनंत है। चार हजार वर्ग फुट में मुँह फैले इस प्रांगण, चार लाख फुट में फैले इस भगवान विष्णु के शिखर ध्वज की बात ही अलौकिक है। बहुत कुछ बताने में वक्त लग रहा है, लेकिन इस मंदिर के रहस्यों को सुनकर नहीं, देखकर महसूस किया जा सकता है। आस्था वो चीज़ है जो हर चीज़ों से अलग बना देती है। कभी आपने जगन्नाथ जी का नाम ज़रूर सुना होगा, क्योंकि इसे हिंदुओं के चार धामों में से एक माना जाता है। उड़ीसा की तटवर्ती शहर पुरी में स्थित विश्व भगवान विष्णु यानी श्री कृष्ण के आठवें अवतार को समर्पित आठ साल से आठ सौ सालों से पुराने मंदिर की बहुत सी रहस्यमय चमत्कारिक बातें हैं जिन्हें बता पाना इस छोटे से वीडियो में संभव ही नहीं है। रहस्य और रोमांच की दुनिया में आपका तहे दिल से स्वागत है। भगवान विष्णु आदिकाल से आज तक हैं, चाहे राम का जन्म हो या श्री कृष्ण, राम कृष्ण से लेकर गौतम बुद्ध तक हर रूप में भगवान विष्णु धरती पर विराजमान रहे हैं। कहते हैं जब ब्रह्मा विष्णु महेश सृष्टि की रक्षा में नहीं, यानी उनके लिए आपत्ति पैदा होती है, देवों के लिए कोई संकट आती है, तब भगवान विष्णु को अवतार लेना ही पड़ता है। और ये मानवीय लीला उसी की हिस्सा है, चाहे वो नरसिंह का अवतार हो, चाहे कलयुग में आने वाले कलगी भगवान विष्णु का अवतार। ये साक्षात आस्था की वो शक्ति जो चमत्कारों में उलझी हुई है। यहाँ कल्पना से अलग सत्यता और वैज्ञानिक ढंग की चीज़ें हैं। आप हिंदू धर्म की हर रीतियों को वैज्ञानिक तरीके से समझ कर देखिएगा, चाहे वो चंदन लगाना हो या मेडिटेशन यानी ध्यान लगाना हो, हर चीज़ का अपना रहस्य, रोमांच और सत्यता है। हर परंपरा की कोई ना कोई विधि हो है। कुछ बीच में जोड़ी गई कुरीतियाँ थी जिन्हें हटाया गया है और हटाया जाता रहना चाहिए। हिंदू धर्म के लोग सहिष्णु यानी सहनशील होते हैं। वो हर कुरीतियों पर कुठाराघात करते हैं। वो ये नहीं मानते कि फला जगह पर फला जो है ये बदला ही नहीं जा सकता। जो सत्य है, सनत है, हर चीज़ की हर तथ्यों समेत परखने की ज़रूरत है, क्योंकि सनातन का कभी अंत नहीं हो सकता। सनातन आदि से अनंत तक रहा है। जन्म तो जिसका होता है अंत उसी का होता है। जो जन्म यानी धर्म आए हैं वो जाएंगे, लेकिन सनातन जिसके न जन्म की जानकारी है, जब जन्म की जानकारी ही नहीं है तो अंत की बात करना ही व्यर्थ है। आज सनातन धर्म से जुड़े श्री जगन्नाथ भगवान की इस कहानी में आपका तहे दिल से स्वागत है। कुछ कमी रह गई होगी कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और गलतियों पर सुझाव दीजिएगा। नमस्कार मित्रों, चैनल पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। विशाल गुप्ता के साथ देखते रहिए हमारा चैनल। जय हिंद, जय भारत माता की। सत्य को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती है। सत्य है आदि और अनंत है। सत्य को चुनौती नहीं दी जा सकती। साक्षात शिव हैं। कहते हैं हमें फिक्र नहीं उनकी, उन्हें फिक्र है हमारी। हमारे रक्षक तो हैं सुदर्शन चक्रधारी। और दूसरी कृति है हमें फिक्र नहीं उनकी, उन्हें फिक्र है हमारी। हमारे रक्षक हैं सुदर्शन चक्रधारी। अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल उसका क्या करे जो भक्त हो भगवान विष्णु या जगन्नाथ का। जय हिंद, जय भारत माता की।